कि सिर्मान जो गुरु स्वारयों वाहगुर जी का खालसा वाहगुर जी की पते है आई दी गुर्मत क्लास विच जो सिख विशी का अलिद द्याना बलों रजाना आनलाइन चल रही है आप सारे अनुग जी आया आप जीदा स्वागत सद्गुर्जी दिग्ये बेंती जोदरी है महराय सचे पात्षा उद्ण बक्षी रखन गुरु दिया कथा कहानियां रल मिलके असी रोज कर दे रही है और अपने जीवन उस्वार से किये अज साड़ा विशा बहुत ही कैम विशा है उस महान जोदे दी दास्तान है जिस जोदे ने दरबार साब दी राखी लई अपने आपनों कुर्बान कर देता किने होर जोदे त्यार किते किन्या नू जीवन मरंदी जाज सखाई किन्या नू दरबार साब ते होन वाले हमले दे खलाव खड़े हों दा द्रड़ता बक्षिश किती इस महान जोदे दा नाम जीवी सदी दा ए जोदा में जी जजल सबेक सेंग जो एज उनने सचराशी नू शिर्यकाल तक सब्त शाद प्राप्त कर गे उना दे दास्तान इतियास आसी आप जिना संजा कर रहे हों दास्तान इतियास कौमा दी तकदीर नू लिख दे हान लिगल बक्री है कि कौमा कुछ समय बाद अपने जो द्यादाव सतकार नहीं कर दियां जो सतकार करना चाहिदा है बहुत सरे स्वानवी मनावज खड़े हुंदे हान तो यह महान जोदे दी दास्तान सानुसान जी का रहे हैं में बड़े वीर जी ते इंदर सिंग जी दिल्ली तों मैंनों बेंति कर दा हूं कि आज दाए सब्जेक्ट विशा शुरू करन मेजर जनरल सुवेक सेंग जी की पते हैं वाहिगरू जी का खालसा वाहिगरू जी की फते हैं सिप मिश्टरी का लएज दी गुरमत कि लास यूएसे विच पीर और पैन आज जनर ने आज रही आज परी है उना सारे अनुझ जी आयां कहनता हुआ जो आगीदा सा अपक है ओ है मिश्टर जनर सुबेख सिंग जी उनना दे जीवत दे बारे और उनना दे अचीवमेंट्स दे बारे आज असी आपकी दिनार्थ विचार करनी है सद्गुरू के अरदास बेंती है कि सद्गुरू सिख कौम दे उपर मेर परयात रख़त और एहो जे जड़े वीर जोदे हैं जिनने शिख तरम देवास दे अपनी अधुत्ती पुर्बानिया देती हैं उननों कौम हमेशा ही याद रखे और उनना तो प्रेर ना लेंदी तो आओ असी अज इस विचार चर्चा नों शुरू कर दे होया इननों जनरल सी कमा गें मेजे जनरल साब लूं इस तो पहला इनने जीवते चाह मारीये मैं एक हला आप इनना सांजा करना चाना के सिख कौम दे विच अने काहीं गुमनाम शेहीर हुए हां जिनना ने सिख तरंदी चर्दी कला वास्ते अपना जड़ा वर्तमान को सिख कौन दे पुविक वास्ते वार दिता और अपड़े आपनों कदी होना जटाया नहीं पसी अर्दास विच भी एही गल दुराने हां जिनना सिंगा सिंग्णिया ने तर मेशिस दे बांथ बांथ पांथ कटाये को प्रेयन वाही आई चर्टी आदे चढ़े आरे ना चराएगे गए गुर्द्वारेयां दी सिवा लए कुर्वानिया कीटी दिनना दी पूइतर कमाईदाद आ आंतार के भोलो सारा से पंथ वाइगरु बोलता है ताकि उना दी जो शहादत है उसनों असी सिजदा कर सकीए उनों असी नमन कर सकीए और उसनों असी प्रेरना ले सकीए तो ए जो सदी है जड़ी पिछली सदी पीती है उस दे विच शीदा दी इस लंबी कतार विच एक सिद्धा सादा पर बहादर सिक वी आंधा है जो एक आम पेंटू पदर दरते उठके पार्ति फोज वीच मेजर जनरल दे आधे होते पौँचे जिसनों पारत अते सिक इत्यास विच मेजर जनरल सुभेख सिंग दे नानाल जाने जाना है आप मेजर जनरल सुभेख सिंग दी तस्वीर आप स करीन दे उपर देख सकते हैं ए ओ इनसान दी कहानी है जिसने अपनी फौजी नोक्तरी पकत पच्छमी बंगाल नो पाकस्तान तो अजाद कराया एक कौमी कारज ने बहुंदा सब्दा आउन उते रिटाइड जिनकी गुजारंदियां अपनियां सारियां सोचा नो अकाल तकत स्री अम्रसर साथ ओपरेशन ब्लू स्टार विच पार्थी फौज ना जूद्य होयां अपनी कौम लई अदुती जड़ी पुरुबानी देती जनर सुबेग सिंग ख्याला पिंट दे रहन वाले सदार पगवान सिंग अदे माता प्रितम कौर दे सब तो बड़े सपुतर संग उन्ना दे छोटे तेन प्रा अदे दो पैना संग इन्ना दे परवार्दा सबंद पाई मैताब सिंगी नाल एज जिनना ने 1740 विच पाई स और अइन्ना परवार दापींदा नामी परवार से इन्ना दे पिंट दा नामी उनना दे परदादी दे नाना जोड़े जानिंदा सी ख्याला नंद सी जनरल सुभेक सिंग जी दे माता जी सिख तर्म नू उरी तरां समर्पत सान अते अपने भच्या नू पाइस साब जी दे वारस हों दे नाते परवार दे नानू रोशन करन लई हमेशां प्रेवना दिंदे रहन दे सान। मस्रूफ रेंदे सान। जनरल सुभेक सिंग जी दा बच्चपन एक बहुत ही उश्यार डड़के वजों ते बौदिक तोर ते उपर बहुत चेतन सान। और अक्सर पिंड़ दे कई खास सुभावाले बंदियां होते कवतावां दावी जोड़ तोड़ कर लेंदे ते दुख कि मना नूई हसन ते मजबूर कर दिंदे सान। उन अदा इत्यास अते साहित वल खास चुका सी। आप जिने सिकेंडरी सिख्या लायलपुर खाल्सा कालेज अम्रसर पते कुछ विद्या लई सरकारी कालेज लहौर विच की ती। फुटबाल हाकी अते अथलेटिक से बहतर अठारा साल दी उमर विच उनना सौव मीटर दौड पते जिला बोर्ड शाल मारंदा रिकार्ड तोड़े आसे। पर उनना ने खेडा हूं अपड़ा किता ना बनांके फॉज दी नोप्रीन चुणया। जनरल सुबेख सिंग जी उनिसो चाली विच लहौर कालेज विच प जिननु सिद्धा पजाब रैजीमेंट विच सेकंड लेटनेंट वजों लेया गया। तो जनरल सुबेख सिंग जी नोँ उनिसो चाली विच पर्ती दे दुरान सिद्धा उननों सेकंड लेटनेंट दे रूफ विच लेया गया जड़ा के आर्मी दे विच एंट्री पॉचिए उनने रैजीमेंट जपान दे खलाफ लड़न लई परमारुमाना हो गया। जिसनु आइकल मैया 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 मारु जपान भी जाके उननने जपानी फोजियानू गुरिल्या जंग करंदी फोजी सिखलाई दे दी। उननी सो संताली विच उननू पारदे राश्ट्पती वलो परम वशिष्ट सेवा मैडर नाल ने वाजया गया से। पारत वांड हुन तो बाद यदों रैजेवेंट दा मुड संगठन कीता गया ता हो पैराशूट्स ब्रगेड वीच पैराट्रूपर वजों शामल हुए। उननी सो उनाठ तक वो इस ब्रटैलियन वीच रहे। उननाने हरेक फोजी कारवाई बारे डूंगी खोज कीती सी आते हरेक फोजी जनरल दी जीवनी भी पडिस। पंजाबी, फार्सी, उर्दू, गोर्खी, अंग्रेजी अटे हिंदी पैशामान नूं बोलन दे माहर संग। प्रेजर जनरल सुबेख सिंगी पंजाबी, फार्सी, उर्दू, गोर्खी, अंग्रेजी अटे हिंदी पैशामान नूं बोलन दे माहर संग। तो देहरा दून भी के फौजी अकैडमी विच अध्यापक भी रहे होर भी उन्हाने कई ओध्यां उपर सेवा निभाई फौज विच ओएक निडर अफसर वजों मश्वूर सान जो किसे भी तरह दी माड़ी हरकत नूं बरदाश्ट नहीं सी कर लोग उन्हानों बहुत पारतवलों लड़ी गई हरे एक जंग विच उन्हाने हिसा लेया वाजी कारवाई अधे फौजी विज्ञान दी उन्हादी जवर्दस जानकारी होन करके उन्हानों ब्रगेडियर मेजर बनाया गया 1905 दी पारत पाक जंग दुराम वो जम्मू किश्मीर मेच गोर्खा राइफल दे कमांडर वजों तैनाद कीते गए संग वो अपने ड्यूटी दे इतने पबंद संग कि अपने पिता दे काल चलाने वक्त उना दियां अंतम रस्माते वी ना पहुंच सके अते फौजी इस जंग को बाद सर्दार सुबेख सिंग नों करनल बना दिता गया उननू नागा लैंड विच नागा खाड़कों दियां कारवाईयां तबाउन भी जम्मेवारी दित्तिक उननादी कमांड हेट अठ्मी पहाडी डिवीजन दे पन्या जवान साल जिननादी अगवाई अ पैंतरे बाजे दी पैंतरे बाजी दी आपनी कला दी वर्तों कर दे सफलतानाल अलतनू काबू किता 1971 विच बंगालियां ने पाकस्तान तो आड़ हो लई पाकस्तान विरुदी गती विदियां दी शुरुवात किती जाद याईया खान सरकार ने बंगालियां उत्ते जुलम करने शुरु कीते तां बंगाली पारत विच दाकल होने शुरु हो गए ते पारज सरकार तों सायता दी मंग किती पारत सरकार ने उर्भी पाकस्तान विच चाल रहे अजादी संगर्ष विच लुकमें तोर ते शामल होन दा तैसला करने पाब बंगालियां दी जडियों मंग सी उस्ता समर्थन कीता पारत सरकार उन्हाने पारत दे उस्विले दे खोई दे मुखी जनरल मानक शाहने खास तोरते इसकाम लई सर्दार सुबेग सिंग्य नू चुनेया उन्हाने बंगला देश दी अजादी दी लड़ाई तुरान मुप्ती वाहनी सैनका दी सिखलाई देन विच दिन रात टिक कर देता मुप्ती वहनी दी ताकत में दर्साउन लई पाजितारा होटला हते चिटा गंग बंदर गां उत्ते खड़े जहाजा नू निशाना बनाया गया यू दिनी तक पदर हुते महतब पूरण फुल उड़ा देते गए फैक्टरियां बंद करवा देते गईयां हते आर्थिक दादा लख तोड़ देता गया नौ दस मीने विच ही बंगालियां दिया विरोधी कारवाईयां ने इतना जूर पकड़ लिया के अक्तूबर 1971 विच जद मुक्ती बानी ने काकेवाल मार्च कीता ता एक बिना किसे विरोधों राजदानी उते काबज हो गई लागवाग पाकिस्तानी फोजा ने समेद जनरल स्टाफ जनरल ए नियाजी ते आतम स्मर्पन कार देता जिस दे सिटे वजों बंगला देश आज मूंद विच अजाद देश देरोग विच आया इस सफलना दा सेरा सर्दार सुबेग सिंग जी दे सेरते सी पारज सरकार ने जनरल सुबेग सिंग नू मेजर जनरल दा ओदा देखे ओनानू परम विष्ट सेवा मेडाल देखे ओना वलों मेभाई सेवामानू मानता परदार केती उस वेले दे इस्टन कमांड दे जो जनरल इन कमांड सीगे जनरल जगी सिंगी अरोडा ओना ने मी इस सारे जो फोज जगी सिंग जगी सिंग जगी सिंग जगी सिंग जगी सामने जड़ा है वो पाकिस्तानी जनरल ने और अने पहुजाने है थार सुटी कि उन्नी सो त्रेटर विच जदों ओ माध्यप्रदेश बिहार उड़िशा दे जनरल कमांडर अफसर दे और दे उपत्यनासान ता देश दी प्रदान मंत्री इंद्रा कांदी ने उन्ना मूं जैपरकाश नरायन जिनू ग्रफतार करन लई और दिता जनरल सुबेक सिंग ज ने साफ इंकार कर देता कि एफॉज दी ड्यूटी नहीं है हंकारी सरकार वर्लों इस कारण लेजर जनरल सुबेक सिंगी दे खलाफ कई चूटे केस बनाके उन्ना तो सी बी आई दी उच परताल शुरू किती जो तक्रीबन एक साल तक चल्दी रही इस दौरान उन्ना दी जबलपूर बदली कार दिती गई उन्ना ने अपने खिलाफ लगाए दोश्यावजों मुकदमा दायर किता जिस विच अंतनू उन्ना दी जित फासल होई परसरकार अते फौज मुखीदा पोरी कुना उदों होर्स पश्ट तोड़ते समने आया बाइस एटिचूड समने आ क्यों कि में मेजर जनरल सुभेग सिंगी देनाल को एक बड़ी जड़ी है नफ्रजे कर देशन और बाइस एटिचूड सी जोदों मुक्ती वहनी दे हीरो परम विशिष्ट अती विशिष्ट सेवा मैडला नाल निवाजे गए लूँ आखिर सक्पकाई सरकार ने अप्रैल ती 1976 विच रिटायर होंतों एक दिन पहला उनानों फोईतों पर्खास्त कर देता गया पारे सरकार थे फोजी मुखी दी खोरी पुना उदों होर्स पच दोड़ते आया जोदों मुक्ती वाइनी दे हीरो परम विशिष्ट अती विशिष्ट सेवा मैडला ना निवाजे ग रिटायर होंतों एक दिन पहला उननों फोईतों बर्खास कर देता गया तो एक दिन पहला ही उननों बर्खास कर देता गया विदाउड एनी रिटायर्मेंट बैनिफिट्स जनरल सुबेक सिंग नूँ फोज विच उन्दया ही इस गालना स्यास हो चुका सी के सरकार पंजाब विच सिख अजादी करें भी बरदाश्च नहीं करें वो इस गलों वी चेतन सान इपार्ति सरकार वलों शिखा दिये तरक्कियां रोकन ते सिखा नूँ फोज विचों ब जोगा नूँ पंजाब विच नालगाउना सिख किसानी वलों पणक हते दूजियां फसलाँ दे मुड निधार्ण करण कुटे कंट्रोल दी नीती लागू करना ताकि किसाना वलों कीती गई मेंनदा पूरा-पूरा फायदा किसान ना लैसका पंजाब दियां नदी आदे पानी दी वांड विच भी पंजाब दे बंदे हिस्से अदे अदकार नू रद करना सिखा दे उचित अदकारा नू खतम करना दे साज़िश दा एक हिस्सास सरकार दा ए परचार सी के सिख क्यमिनल हान ते उन्ना वलों स्वैशाशन दी मांग नू गदारी क्या गया अकाली पार्टी नू अन्पड़ा ताकत हीना अते तेज हीना दी पार्टी वजों परचा रहा गया इना कमा विच उस वेले दी प्रेस्ट ने वी सिरकार दा पूरा साथ दिर्दा अनिस्तो सत्तर विच जनरल सुबेग सिंगी ने अकाली दाल विच शामल होंदा फैसला किता अकाली दाल दे जतेदार इस्दार गुर्चर्ण सिंग टॉड़ा ने जनरल सुबेग सिंगी दी गंपीरता नो वेख दो है साथ का फोजियां आते बुद्धी जीमियां दियां सिवामा लैन लई उन्ना तो सला लैने शुरू कर दे पारसरकार ने जनरल सुबेग सिंगी वलों तकाली दाल विच शामल होंदे फैसले नो गंबीरता ना लिया पते कई तंकियां परे सुने दिते गे पर जनरल सुबे सिंगी दे परवार उते तशद्द कीते गए जुलम दे पहले शकार उना दा छोटा प्रासी जो के बाजपर उतर परतार उतर प्रदेश वीच एक पुगे किसान अते राजनीती वान बने उलस्ते एक सथानक का अंग्रस आगूबलों त्यार कीती गई शाजश तहर उना द का कटल कर देता के इसे अगूबलों त्राइखेतर वीच रहन वाले सिखानुतम काया जांदा रहा छोटे प्रादे कतल जनरल सुभेग सिंग लई एक डूंगा सद्मा सी पर फेर भी उनना दे फैसले नूं कमजोर ना कर सक्या जनरल सुभेग सिंगी उनी सो असी तो उनी स कई वारी ग्रिफ्तार कीता गया थे उना जेल विच किसे भी तरह दी खास सहूलत लैंटों इनकार करके लहर विच ले तुझे सिखान दा आगू वजों मन जितेया और जमीन उते सौंदे हते अपना कोड बजूर अते बिमार सिखन दे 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 उना अपने साथियां हते बादल बल्वन सिंग रामुवालिया बल्वन सिंग ऐसेस्टी इंसा वाइस चांसलर बीएस समुंदरी आदा मन जित लिया पंजाब दे लोकां विच जल्दी ही हरमन प्यारे होगे अते पंत दी सेवा विच पूरी तरां सिमर्पित होगे जेल तो बाहर उन्दा जयातर सम अपने पिंड ख्याला विच अपनी माताजी दनाली वी दस उन्हा अपने पड़ेपे दुरां देरा दून विके कारबना के सुखी जीवन जियों दी योजना दफ्तिया कर देता उन्हा दी पतनी वी पिंड आ गई इना दिना विच पजाब दे हालत बहुत खराब से कई आगवां दे मजूद्गी दे बावजूदी पंजाब आगू रहत हो चुक्ता से इस तरह दे हलात विच एक और आगू उबरिया ते दमदमी टक्साल दे आगू जिना नूसंत जरनेल सिंग जी पिंडरा वाले दे र स्वारत हीं, अडोल, अटल, खरा विवाक ते बे जिचक आगू से उजदा एको हिस सी सिफ कौम दाहित जदों ओ तोखा दे ही वाली सरकार दी इराई नीतियों पे हमला कर दे अक्सर शब्दानी चोंड विच वे तरस हो जाने विवाकी नल दस्दे तेके में सिखा दा शोशन हो रहा है तेके में अकाली अपने दाव्यां दे बावजुद तोखे यते वोड़ पांदी वोड़ पांदी राजी राजनीति दे शकार बन जाने हां इना हराता वीश लोग उना दे बड़ी पदर उते पिछे लाग पुरे जल्दी ही ओ सिखा दे सिर्मोर आग्दू बजों उबर गए उना दी वद्दी हर्मान त्यारता कांग्रस सरकार लई खद्रेदी कंटी से एक दिन जाद ओ दरवार सा एक फथा टेकन गए ता जनरर सुबेग सिंगी दी मुलाकाथ संता नाल गोई जिनना तो ओ बहुत परवावत कोई समय दे नाल नाल ओ दो में एक-दो जेदे होर नेड़े हो गए पंजाब विच उस विले चल रही लहर दा टीचा सिक्षा वास जित्वे ओ अजादी दा अनांद मान सकते निक मान से इस लेहर दी जोर शोर नाल संथ जी अगवाई कारे संध जनरर सुबेग सिंग जी संता दे फोजी सलाकार वजों इस लेहर नाल जुड़ गया इस दा वड़ा कारण पारती फोज दे सरकार वलों उननाल कीता गया कि अप्रेशन ब्लू सार्दी पनक पैचुकी सी उन्हा आपने आपनों दर्वार सब कंप्लेक्स विच लामबाद करना शुरू कर देड़ी निजिसो त्रयासी विच जनरल सुभेग सिंग जी दे कैन ते संता ने अतेसदार गुर्चरह सिंगी टोड़ा ने शिक बुद्धी जीवियां दी एक सब्सक्राइब लाई जिस विच सरकारवलों हिंदु अन्मान जितन लई सिखानू बलीदे बक्रे बनाये जान लई खतरनाग हालत पैदा करन दी सरकारी नीती बारे विचार उटांदरा इता गया जनरल सुभेग सिंगी ने प्रसित सिखा अते सेवा मु सब्सक्राइब इस मौके उते पंतक एक्ता पनाई रखंदी लोड उते जोर दिता पड़ी पदर उते सेवा मुक्त सिखा ने इस मीटिंग विच पाजरी परी इसने सरकार मुँ हला दिता इक लेक वाके मरंज जितन दा एहद ले आगया जिस दी अगवाई जनरल सुभेग सिंगी ने किती सिक मान उते करड़ी सट मारन लई जून उनिस्टो चरासी विच फोज बला ले गई फोज दे आगवाँ नू ते आननाल चुने आ गया जनरल सुंदर जी पामे फोज दे मुकी सान और लेक्टिन जनरल आरस ते आल नू कारवाई दे कमांडर वजों पारस सरकार ने वड़ पदर उते परचार किता ते फोजी सिख अफसरावलों तरवाग साब उते कारवाई दी हमाइद किती हैं वेजर कुदीव सिंग प्राड यूकि सिर्फ ना दा सिख सी शराब दे सिग्रट नोशी दा शुकीन सी कैर सिख कार विच व्या हया से लेक्टिन जनरल द्याल समेथ अंबले दी कारवाई दे कमांडरा मजों ने वाज आ गया यानि जैल सिंग जी जिसने फोजी कारवाई सवन दी जो का गई सा उस उते दस्कत कीता ओ उस वकत पारा दे राश्ट पती सा सिखा अगे इस दा जवाब देंदा एको एक परस्ता मुकावला करनदा ही बच्छा से अंतनु संता अते उनने साथियान अकालता तकत उते पना लैंड ले मजबूर होना प्यां उन संत जी ने जनरल सुबेख सिंग जी दी लोग से जनरल साहिब कुछ मीने पहला दिल दे कारण खराब होई सेथ सुदारन लई देरा दून वाले अपने कारविच रह रहे सां पामें उत्हों भी ओ सिख परचार लई लगातार मीटिंगां कर दे सांत जी ने उनना नू बला पेजिया एक खां सरकारा मार्च उनिस चुरासी दे आद विच उनना को देरा दून पह पैंदा सुनेहाद इता हुनना सुनेहाद मिल दे अपने से ते अपने हौर कामकार जो उनना उन उते करने सी सब नू इक पासे राखके अम्रह सर जांदा तैसला कर ले अम्रह सर विके पांच के ऑशरकार वलों दर्वार सरुते हमले दे विरुद्ध राखि लई पैंतरे बनाओन विच रुजब उन्हाने राखी दियां पैंतरे बाजियां दी सिर्जना इस तरह किती के दरबार साब आउन वाले शर्दालुआ तो रुकियां रहें पते नाली ए राखी दी योजना बंदी पर बावशाली भी होगे गुर्वा दी पुईतर हाजरी विच जान वार अपने उठां होते गुर्गोविज सिंग साब जी ये लवज जड़े को अर्दास कर देयां समय तो बिना थक्यां अपने कारज वीचे लीन रहें दे संग के जिस वेले मेनू मुका मिले मैं आपनी जिन्द जड़ी है कौम तो बार दे होना दी मदत वास्ते दोसों तो भी अपने आकरी साह तक लड़न दा मादा रख दे संग के इनी थोड़ी मात्रा विच साधना नाल को अथ ताकतवार फोज उपर पारी नहीं सान प्या सकते पर संता दे इस तरह विश्लानू कि मैं मन सकते संग के संग के संग के संग जी बाबा दीप सिंग जी ले पच्छ न ना उते चल दे होया शीदी देन दी चोन कार चुके से एक अधे दो जून नू जनल ब्राज ने खुद पेस बदल के शर्द्वाला दे शर्दालू दे रूप बिच सिरी हरमंदर साहब दे अंदर जाके सिखावनों कीते गए राखी प्रबंदा दा जैजा लया अधे आप जनल सुबेक सिंग्जी लिया कसी की छे कंटे चलन वाला मिलिटरी ऑप्रेशन लगबग् छे दिन चलता रहा है इन जून उन सब्दुन और ये अमरस हार दे सारे पंजाब मुसील करते ता गया कटेहरमंदर साब वाल आउन वाले पार जान वाले रस्ते ले उत्य पबंद आपनी माता जी पतनी अते दुझे साख सबंदिया नू और मंदर साब तो बाहर जान अते पेंड़ वापस जान लई जोर पाया सारे साख सबंदी गुराजन देव जी देशी जी दियाड़े सबंद पिछ परदास करन लई आएसं क्योंकि चार जून नू सी शेहिदी दियाड़ा पर हजारा संक्ता जो इस सला सलाना दियाड़े नू बनाव लई दरवार सब पहुंचियां ते अमरत वेले वी चौंकी कड लई इंजार कर दे कर दे स्वेर दे सडेनों वजेतों पहला हर मंदर साथ तों बाहर ना निकल सकी हजारा संक्ता ताकत्वा सरकार दे चमच्यावलों कीते गए कत्रयां विच शेहिद हो गए सिख सिखाने कोमी शेहिदा दी प्रंप्रा में शेहिदा दा एक भोर जथा पेड़ किते संता ने पाई अमरीक सिंग दी पते जनरर सुबेक सिंग पते होर बहादर योदे यो हर मंदर साथ ते सिखा दे मान ती राखी लई लड़े सां आपनी जिंदगी दा आकरी कांड ख सिखाना गवाचों के सांग अते जो बचे सांग पार्ति सरकार दियां जेला विच सड रह सांग पारत पर सिख इत्यास विच एक नमा कांड अले होर शुरू होना जा रहा सी निल्या तारा साके तो बाद अजारा सिख नौजवाना ने इस तरती नो जिसनों सिख आपना मं सांग तूस्दे जादी लई संगर्ष विचीदियां पराबत किते हैं एक अजाया था जिते ओ आपनी किसनों दे मालक बनना लोई दे सांग अते जिसनों ओ इंद्रा तरजीव गांदी वरगे असूला दे कच्चे अते ताकत दे पुखे राजनीतकां दे सोशन तो बचान पांच यूंदी अदी राद दे समय संता नू अथे पाई अमरीक सिंग औरे विच गया आज पांज पांज मेंट मेंट भी नहीं संग होए के जनरल सुबेक सिंग जक्मी हालत विच लग लुहान होया उत्री दर्शिन डियोडी वलो पर कर्मा विच ब्राम्दियों ब्राम वाल दे पॉडियां आदे विच कार जहे पोरे वालनू पैंदे दरवाजे विच चोंदी उतर दिया पॉडियां राई डिग दी टैंदी होई हालत विच संता पास पुझ गया जनरल सुबेक सिंग ने जान दें ही पहले फटे को जाई ते फिर इस दे नाल ही बड़ी चड अधिकला ते प्रसांट चित अवस्ता विच क्या पुर्शों वाई गुरू ने दास तो जिनी सेवा लैनी सी को लेले ही लग दिया अते दास आत्मक तौरते बहुत प्रसांद है मान आप दे दर्शनान लोजदा सी सो आग है यह संता ने पाई अमरीक सिंग शंता ने लुहान हालक विच वेख्या उनना उस समय जनरल सुबेक सिंग इनु सहारा देंदे आया अपने पास बढ़ा लै जनरल साहिदी छाती दे सज्जे हिससे अथा पासों पासे विचों लव दिया तारा वराला वैरीया सा अते मोडे दे बाह चलनी होए होए सा याद पाई मरी पटियां बढ़ा ले क्या अगों जनरल साब ने मुस्क्रांदयां होया क्या परदान जी उन पटियां दी कोई लोड नहीं दास दे जुम्में घुरू पंत दी जिन्नी सेवा लिखी होई सी ओं पूरी हो गई है लगदा है फिर इस देनाल ही जनरल सुबेक सिंग ने अपन त्यान संतावल मोड़ियां होया क्या मापुर्शों उन दास दे हाक विछ वाज़ू दर्वार विछ अर्दास करन दी किर्पा करो के दास वरों तिल फूर भूप विछ नवाए गई सेवा खालसा पंत दी कामना दे अजादी दे लेखे लगए और तामान दी इही कामना है सिख कोम राज पाग दी मालक बने अथे खालसा पंत एक अजाद दे खुद मुक्तियार देश दा मालक होगे संता ने जनरल सुवेक सिंग दिया गला बड़े प्रेम ना सुनिया अथे पाद विछ उच ना लई अंतर दियान हो बड़ी मद्दम यह सुर्विछ गुर्वान कोई शब्द पड़या फिर अपने पास फुलोते सिंगा नू जनरल साब नू एक पासे जे करके अराम ना लिटा देन लेक्या आए अमरीक सिंग दी हुन जनरल साब तों शायद पुचरे सान तो आनू एक गोलियां किद्दा लगी हुना तो बोले नी सी जा रहा बड़ी तुटवी आवाज विच थोड़ा जोड़ दे के कहा जोड़ो मैं उतरी दर्शनी ड्योड़ी वाला सिंगा दे मोर्चा वा नाल टैंका दे अंदर गर्नेड सुटन बारे मश्वरा का रहा सी मेरे साब नाल उना सिंगा अथों फोज दी होई तबाई तो पिच्छों ए आने टैंक प्रकर्मा विच दाखल करने शुरू कर देते वाहिगुरु सचे पाशा आपने पंत उपर सदर मेहर पर हाथ रखन उना टैंका दे उपर वी जड़े अंदर सिंग सा उनाने आपने बच्चे दे नाल वी बंब बनके उना टैंका नू तबाह किता और बीबियां सचे पाशा आपने पंत उपर सदा मेर परहाथ रखे इना केंदे हुए जनरल सुभेग सिंगी सदा लई चुप हो गए वाहिगुरु जी का खाल्सा और वाहिगुरु जी की फते बला गए तो आज यसी जनरल सुभेग सिंगी दा के आस आप जी देनाल संखेब रूविच जड़ा है उस सांजा कीता है आस है कि उनने जीवन तो असी प्रेड़ना लवांगे ते अपने सिक पौम वास्ते यो भी साड़े जोड़ीन दे फरज हन असी उननों पूरण करन वीच हमेशा तात पर रवांगे और एना शीदा दी जड़े पूरने पाए होई हन तो आज पासों कि इमा मंग दाहां गाज के फते बलांदाहां वाई गुरुजी का खालिसा वाई गुरुजी की फते